हेलो दोस्तों, अगर आप shahrukh khan के फ़ैन हैं तो ये कहानी आपको अचंभित कर सकती है। कहानी है shahrukh khan और priyanka chopra की प्रेम कहानी की। इस कहानी में कितनी सच्चाई है नहीं पता, पर कुछ न कुछ तो हुआ था, यूं ही कोई कहानी नहीं बन जाती। दरअसल shahrukh khan और priyanka chopra साल 2006 में आई फिल्म डॉन में एक साथ मुख्य भूमिका में थे। ऐसा कहा जाता है कि इस फिल्म के दौरान ही दोनों में कुछ न कुछ प्यार वाली खिचड़ी पकने लगी थी। फिर साल 2011 में वे दोनों डॉन 2 में एक साथ नजर आए थे। इस फिल्म के बाद से तो इनकी कहानी और भी हसीन होने लगी थी। लेट नाइट तक दोनों एक साथ घूमते नजर आने लगे। ऐसा भी कहा जाता है कि इनकी बढ़ती नज़दीकियों के बाद shahrukh khan की पत्नी गौरी खान ने shahrukh khan पर बैन लगा दिया था कि वे priyanka chopra के साथ और फिल्में नहीं करेंगे। उनकी प्रेम कहानी में आखिर वो दिन भी आ गया जब परिस्थितियों ने उन्हें मजबूर कर दिया कि वे एक दूसरे के हो जाएं। साल 2013 में priyanka chopra के पिता की तबीयत ज़्यादा खराब हो गई और शायद उनके जीवन के आखिरी पल आ गए थे। priyanka chopra के पिता की इच्छा थी कि प्रियंका उनके जीते जी विवाह के बंधन में बंध जाए। अब ऐसे मौके पर priyanka chopra और shahrukh khan के लिए फैसला लेना बड़ा मुश्किल था। इस परिस्थिति से उबरने के लिए उन दोनों ने विवाह कर लेने का फैसला कर लिया और कनाडा के टोरंटो में एक रात ऐसी भी आई जो उनके निकाह की गवाह बनी। ऐसी रिपोर्ट है कि आधी रात को shahrukh khan और priyanka chopra ने निकाह कर लिया और उसके बाद वे दोनों वापस इंडिया लौट आए। इसके कुछ समय बाद shahrukh khan ने एक इंटरव्यू में इस बात के लिए माफ़ी भी मांगी थी। तो ये थी shahrukh khan और priyanka chopra के प्रेम और उनके निकाह की कहानी। इस बारे में यदि आप भी कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट कर हमें ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.